Hello friends, welcome back to YouTube channel Abhi pharmacy. So friend, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sache Mohr theory के बारे में, जो कि हमारे stability of cycloalkanes के लिए दी गई थी। और साथ ही साथ हम लोग देखेंगे chemical reaction of cyclopropane and cyclobutane, यानी जो हमारे Cyclopropane होते हैं और Cyclobutane होते हैं वो किस तरीके के रिएक्शन शो करते हैं। इससे पिछले वीडियो में मैंने Baeyer's strain theory के बारे में बताया था, अगर वो वीडियो नहीं देखी तो जाके प्लीज़ देख लेना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलो आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो जो हमारे Sache एंड Mohr थे वो stability of cycloalkanes के लिए उन्होंने थ्योरी दी थी 1918 में, जो कि stability of cyclohexane and higher members के लिए दी थी। तो जो Sache एंड Mohr थे इन्होंने जो थ्योरी दी थी वो हायर साइक्लोअल्केन के लिए दी थी, जैसे कि हमारा साइक्लोहेक्सेन हो गया और साइक्लोहेप्टेन हो गया। और जो वहीं जो हमारी Baeyer's strain theory थी वो लोअर साइक्लोअल्केन के लिए थी, जैसे कि Cyclopropane and Cyclobutane. तो जो हमारी Sache Mohr theory थी वो किस तरीके से Baeyer's strain theory से डिफरेंस थी या फिर इनके क्या एजम्पशन थे जो कि Baeyer's strain theory से अलग थे। तो इन्होंने अज्यूम किया था कि जो हमारे साइक्लोअल्केन होते हैं वो प्लेनर फॉर्म में नहीं होते, यानी वो प्लेन में नहीं होते। वहीं इनका जो दूसरा एजम्पशन था they are become stainless, यानी जो हमारे हायर साइक्लोअल्केन होते हैं वो स्टेनलेस होते हैं, यानी इस पर किसी तरीके का स्ट्रेन नहीं लगता। और उन्होंने ये भी एज्यूम किया था कि ये जो भी साइक्लोअल्केन्स हैं वो फोल्डेड और पकड़ कंडीशन में एग्जिट करते हैं। और उसके बाद इन्होंने ये भी बताया था कि जो इनका नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट, वो रिटेन रहता है, उसमें किसी तरीके का स्ट्रेन नहीं होता, जिसकी वजह से जो हमारे साइक्लोअल्केन हैं वो ज़्यादा स्टेबल रहते हैं। तो ये कुछ एजम्पशन थे Sache और Mohr के, जो कि Baeyer's strain theory से अलग थे। और वहीं जो इन्होंने ये भी बताया था कि जो हमारे साइक्लोअल्केन्स होते हैं वो दो फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, एक फर्स्ट है चेयर फॉर्म और सेकंड है बोट फॉर्म। तो जो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने चेयर फॉर्म और बोट फॉर्म दोनों का ही स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हुआ है। तो ये जो हमारा बोट फॉर्म है साइक्लोहेक्सेन का और ये हमारा चेयर फॉर्म है साइक्लोहेक्सेन का। तो जो हमारा चेयर फॉर्म होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है बोट फॉर्म के कंपेरिजन में। जो चेयर फॉर्म हमारा होता है वो टू टाइप के पोजीशन को शो करता है, जैसे कि एक्सियल पोजीशन हो गया और इक्वेटोरियल पोजीशन। तो एक्सियल पोजीशन में क्या होता है, perpendicular to the plane of the ring. तो एक्सियल पोजीशन में जो हमारे साइक्लोअल्केन होते हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं प्लेन ऑफ द रिंग के, वहीं इक्वेटोरियल पोजीशन में around the plane of the ring होते हैं। अब हम लोग रिएक्शन देख लेते हैं कि किस तरीके के रिएक्शन शो करते हैं Cyclopropane and Cyclobutane. तो जो हमारा साइक्लोअल्केन होता है वो resemble alkenes in chemical behaviour. जो साइक्लोअल्केन होते हैं वो बिल्कुल अल्कीन की तरह ही बिहेव करते हैं केमिकल नेचर में। Lower cycloalkanes like cyclopropane and cyclobutane undergoes ring opening reaction and give addition product unlike alkanes. तो दो जो हमारे लोअर साइक्लोअल्केन हो गए जैसे कि Cyclopropane हो गया और Cyclobutane, ये रिंग ओपनिंग रिएक्शन शो करते हैं और साथ ही साथ एडिशन रिएक्शन भी देते हैं।
उसके बाद जो हमारे साइक्लोअल्केन है एंड Cyclopropane है, ये दो टाइप के रिएक्शन शो करते हैं। फर्स्ट है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, सेकेंड है एडिशन रिएक्शन। तो एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट जो हमारा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है उसमें जो हमारे Cyclopropane एंड Cyclobutane है वो फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को शो करते हैं हैलोजन के प्रेजेंस में और यूवी लाइट के प्रेजेंस में। तो अगर हम लोग Cyclopropane को यूवी लाइट के प्रेजेंस में क्लोरीन के साथ रिएक्ट कराते हैं तो वो क्या फॉर्म करता है, वन क्लोरोप्रोपेन। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे साइक्लो नहीं होगा, यहाँ पे सिंपली बस होगा वन क्लोरोप्रोपेन। तो जो यहाँ पे रिंग लाइक स्ट्रक्चर था Cyclopropane का वो यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे सिंपली वन क्लोरोप्रोपेन बनता है और साथ ही साथ यहाँ पे एच सी एल का भी फॉर्मेशन होता है। अगर वहीं बात करें Cyclobutane का, तो अगर इसको हम लोग यूवी लाइट के प्रेजेंस में ब्रोमीन के साथ रिएक्ट कराएँ तो ये क्या फॉर्म करता है, वन ब्रोमो ब्यूटेन। यहाँ पे भी मिस्टेक है, यहाँ पे जो साइक्लो है वो यहाँ पे नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पे रिंग जो होती है वो ब्रेक हो जाती है। यहाँ पे सिंपली बस होगा वन ब्रोमो ब्यूटेन और यहाँ पे एच बी आर का भी फॉर्मेशन होता है। वहीं अगर एडिशन रिएक्शन की बात करें तो जो Cyclopropane एंड Cyclobutane होते हैं वो आ, कई टाइप के जो सर्टेन टाइप के एडिशन रिएक्शन को शो करते हैं क्योंकि इनकी स्टेबिलिटी जो होती है वो लो होती है हमारे हायर साइक्लोअल्केन के कंपेरिजन में। These addition destroy ring system and open chain addition product, जिसकी वजह से जो इनका रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसकी वजह से ये एडिशन प्रोडक्ट को बनाते हैं। Most of the reaction show by only cyclopropane. तो जो हमारा एडिशन रिएक्शन होता है वो नॉर्मली जो हमारे Cyclopropane है वही शो करते हैं, कुछ स्पेशल केसेस में जो हमारा Cyclobutane है वो एडिशन रिएक्शन को शो करता है। तो जो हमारा एडिशन रिएक्शन है उसको हमने तीन पार्ट में लिया हुआ है। फर्स्ट है एडिशन ऑफ हैलोजन। तो cyclopropane react with C L two और B R two in dark in C C L four to give addition product. तो अगर हम लोग जो हमारा Cyclopropane है उसको सी एल टू के प्रेजेंस में सी सी एल फोर में आ, के प्रेजेंस में हम लोग इसको रिएक्ट कराते हैं तो वो क्या फॉर्म करता है, वन थ्री डाईब्रोमोप्रोपेन का फॉर्मेशन होता है। अगर हम लोग Cyclopropane को सी सी एल फोर के प्रेजेंस में B R B R two से रिएक्ट कराते हैं या फिर सी एल टू से रिएक्ट कराते हैं तो। वहीं अगर हम लोग Cyclobutane की बात करें तो जो हमारा higher cycloalkane do not give such reaction. तो जैसे कि हमारे जो हायर साइक्लोअल्केन होते हैं वो एडिशन ऑफ हैलोजन रिएक्शन को शो नहीं करते, यानी एडिशन रिएक्शन को नहीं देते हैं। नेक्स्ट है addition of H B R and H I. तो cyclopropane react with concentrated H B R और H I to yield one bromopropane और वन आइडोप्रोपेन रिस्पेक्टिवली। तो अगर हम लोग Cyclopropane को एच बी आर या फिर एच आई से रिएक्ट कराते हैं तो वहाँ पे जो हमारा प्रोडक्ट बनता है वो बनेगा वन ब्रोमोप्रोपेन और वन आइडोप्रोपेन यहाँ पे बनता है। यहाँ पे मैंने रिएक्शन भी नीचे दिखाया हुआ है। सो, जो हमारे cyclobutane and higher higher cycloalkane होते हैं वो इस टाइप के रिएक्शन को नहीं देते। जो हमारा Cyclobutane होता है वो अगर एच आई के साथ one iodobutane at specific condition में दे सकता है। जो हमारा Cyclobutane है अगर उसको हम लोग एच आई के साथ रिएक्ट कराते हैं और कुछ स्पेसिफिक कंडीशन प्रोवाइड करते हैं तो वन आइडोब्यूटेन का फॉर्मेशन होता है। उसके बाद जो थर्ड है वो है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो अगर हम लोग एडिशन ऑफ हाइड्रोजन करते हैं जो Cyclopropane है उससे रिएक्ट कराते हैं in the presence of nickel catalyst to give propane. तो अगर हम लोग यहाँ पे जो Cyclopropane है उसको हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कराते हैं in the presence of nickel catalyst तो वहाँ पे प्रोपेन का फॉर्मेशन होता है। Cyclobutane also undergoes hydrogenation in nickel catalyst but at higher temperature to give n-butane. अगर हम लोग Cyclobutane को एडिशन ऑफ हाइड्रोजन मतलब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कराते हैं निकल के प्रेजेंस में एट हायर टेम्परेचर तो वो क्या देगा हमें, एन ब्यूटेन का फॉर्मेशन करेगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि जो हमारी Sache Mohr theory थी वो किस लिए दी गई थी और जो हमारे Cyclopropane और Cyclobutane के chemical reaction कौन-कौन से होते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप ज़रूर इसको एग्जाम से पहले देख लेना। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।